हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम DSSSB Tgt exam के लिए मैथ्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे जो कि पेपर वन के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, a car completes a certain journey in eight hours, it cover half the distance at forty kilometre per hour and the rest at sixty kilometre per hour, the length of the journey is. तो इसमें ये बोला है कि एक कार है जो एक डिस्टेंस जो है सर्टेन डिस्टेंस है वो आठ घंटे में कंप्लीट करती है, ठीक है। तो उसमें ये बोला है आगे कि जो आधा डिस्टेंस है वो 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से कवर किया और जो बचा हुआ है आधा डिस्टेंस वो 60 की स्पीड से कवर किया। तो पूछा है कि टोटल जर्नी जो है कितने किलोमीटर की थी, ठीक है। तो माना कि जो ए से बी तक की उसकी जर्नी थी, ठीक है, और जो डिस्टेंस है इसने बोला आधा डिस्टेंस जो है वो 40 की स्पीड से लिया, ठीक है। तो मतलब ए से लेके सी तक को मैंने ले लिया एक्स किलोमीटर, ठीक है। तो सी से बी तक का भी एक्स किलोमीटर ही होगा, ठीक है, क्योंकि जो आधा डिस्टेंस है तो मतलब हाफ हाफ में डिवाइड हो गया। अब बोला है कि उसे टोटल टाइम जो लगता है वो आठ घंटे लगता है, ठीक है। ए से सी तक वो कितने किलोमीटर की स्पीड से गया, चालीस की स्पीड से, तो चालीस किलोमीटर पर आवर। और सी से बी तक जो गया है वो साठ किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, ठीक है। तो हमारे पास जो टाइम निकालने का जो फॉर्मूला होता है, ठीक है, यहाँ से जो ए से सी तक का जो टाइम लगा वो निकाल देते हैं। टाइम होता है हमारा डिस्टेंस अपॉन में स्पीड, तो डिस्टेंस तो एक्स है और स्पीड कितनी है फोर्टी है, तो ये हमारा टाइम आ जाएगा। ऐसे ही सी से बी तक का जो टाइम है वो निकलेगा टाइम टू, डिस्टेंस हमारा एक्स ही रहेगा और स्पीड हमारी सिक्सटी किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। अब दोनों को मिलाकर कितने घंटे आ रहा है, आठ घंटे, क्वेश्चन में लिखा हुआ है, ठीक है। तो T one plus T two कितना आ रहा है, एट आवर्स आ रहा है। तो x upon में फोर्टी प्लस एक्स अपॉन में सिक्सटी इक्वल टू एट। LCM अगर लूँगा तो एक सौ बीस आएगा, ये हो जाएगा कितना थ्री एक्स और ये two x equal to eight. इसको अगर मैं सॉल्व करूँ तो मेरे पास क्या आ जाएगा, इसको अगर सॉल्व करते हैं तो मेरे पास आ जाएगा five x equal to one twenty into eight, ठीक है। अब जो फाइव है वो इसके डिनोमिनेटर डिवाइड में आ जाएगा, तो x equal to हो जाएगा हमारा, x equal to कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी इंटू एट अपॉन में फाइव, कैंसिल किया तो कितना हो गया ट्वेंटी फोर हो गया, ठीक है। अब ट्वेंटी फोर इंटू एट इसको गुना कर देंगे तो हमारा क्या है, ए से सी तक का डिस्टेंस मतलब x की वैल्यू आ जाएगी। तो आठ चौक बत्तीस, तीन हासिल, आठ दूनी सोलह और तीन, सोलह और तीन होते हैं हमारे उन्नीस, ठीक है। तो x की वैल्यू जो है वन नाइन्टी टू आई है, मतलब a से c तक हमारा वन नाइन्टी टू है, तो c से b तक भी वन नाइन्टी टू होगा। तो one ninety two इंटू टू, तो ये हो जाएगा फोर एट थ्री, तो three hundred eighty four kilometre इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है a speed of thirty six kilometre per hour is the same as, तो यहाँ पर हमें बोला रखा है जो स्पीड जो है वो दे रखी है किलोमीटर पर आवर में कितनी, छत्तीस किलोमीटर पर आवर। ठीक है, हमें इससे बोलना है कि ये किसके इक्वल होगा। अगर इसको मैं मीटर पर सेकंड में चेंज करूँ, मीटर पर सेकंड में चेंज करूँगा तो इसको मेरे को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा किससे, फाइव बाय एटीन से। ठीक है, आप डायरेक्टली कर सकते हैं। तो thirty six into five by eighteen metre per second, तो अठारह दूनी छत्तीस, तो ये आएगा दस मीटर पर सेकेंड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the length of a rectangle is double while its breadth is half, what is the percentage change in area. तो यहाँ पर बोला है कि एक रेक्टेंगल है, ठीक है, ये रेक्टेंगल है, इसकी लेंथ हमारी एल है, ब्रेथ हमारी बी है, और इसमें आगे ये बोला है कि अगर इसकी लेंथ जो है वो डबल कर दी जाए टू एल और ब्रेथ हाफ कर दी जाए, हाफ बी अपॉन में टू हो गया, तो इसके एरिया में क्या चेंज आएगा। ठीक है, तो पहले इसका एरिया क्या होगा, एरिया जो होता है एल इंटू बी होगा, ये होगा इसका एरिया। अब चेंज होने के बाद अगर मैं इसका एरिया निकालूं तो एल तो हमारा टू एल है, ब्रेथ हमारा बी अपॉन में टू है, तो टू से टू कैंसिल हो गया, तो यहाँ भी कितना आ रहा है एल इंटू बी ही आ रहा है। तो पहले भी एरिया हमारा ये था और चेंज होने के बाद भी ये है, तो इसमें क्या आएगा, नो चेंज। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है if the side of a square is double then the ratio of the resulting square to that of the given square is. तो यहाँ पर बोला है कि एक स्क्वायर है जो गिवन है हमें, इसकी साइड मैंने एक्स ले ली, ठीक है, और बाद में बोला अगर इसकी साइड हम डबल कर दें, ठीक है, मतलब कि टू एक्स कर दें तो सारी साइड टू एक्स हो जाएगी, तो इसमें इनकी रेशो क्या होगा इसका एरिया का। ठीक है, तो अगर पहले निकालूं तो इसका होता है x square, side into side होता है, ठीक है, फर्स्ट वाले का जो एरिया होगा वो एक्स स्क्वायर होगा और दूसरे वाले का एरिया क्या होगा two x into two x, ठीक है, तो ये हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर। अब रेशो किसका पूछा है, रेशो पूछा है resulting square to the given square. Resulting square मतलब चेंज होने के बाद हमारा ये आ रहा है, तो फोर एक्स स्क्वायर और जो गिवन था हमारा एक्स स्क्वायर, तो रेशो आ गया four upon one, four is to one is the correct answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है if A upon B is four by three, यहाँ पर बोला है ए अपॉन बी जो है वो हमारे पास फोर अपॉन में थ्री दे रखा है, ठीक है, तो हमें इसकी वैल्यू निकालनी है। तो three A plus two B upon में three A minus two B है, तो मैं क्या करूँगा, डिनोमिनेटर और न्यूमिनेटर दोनों को ही बी से डिवाइड कर दूंगा। ठीक है, यहाँ भी बी से डिवाइड कर दूंगा और यहाँ भी बी से डिवाइड कर दूंगा। तो मेरे पास क्या आ जाएगा, three A upon B plus two B upon B, ऐसे नीचे three A upon B minus two B upon B, B से बी तो कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, हमारे पास क्या बचेगा, three A upon B plus two और three A upon B minus का टू। ठीक है, तो यहाँ पर ए अपॉन बी की वैल्यू पुट कर देंगे, तो three into four upon three plus two हो गया, और यहाँ पर three into four upon three minus का टू हो गया, थ्री से थ्री कैंसिल हो गया। ठीक है, चार और दो छः, और चार में से दो गए दो, तो यहाँ बचा हमारा थ्री। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा थ्री। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, if 16% of 40% of a number is 8, the number is। तो इसमें बोला किसी नंबर के 16% का 40% 8 है, तो वो नंबर क्या होगा। तो वो नंबर हमने x ले लिया, और इसका 16% और इसी का 40% बराबर है 8 के। ठीक है, ये दिया हुआ है, तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो हमारा क्या हो जाएगा, x equal to हो जाएगा eight into hundred into hundred, ये जो डिनोमिनेटर में है लेफ्ट हैंड साइड वो ऊपर चले जाएंगे और ऊपर वाले नंबर नीचे चले जाएंगे। ठीक है, तो इसको कैंसिल करते हैं, जीरो जीरो कट गया, चार से काटेंगे तो ये पच्चीस, आठ कम आठ, आठ दूनी सोलह, और दो से काटा ये पाँच। ठीक है, तो पच्चीस गुना पाँच हमारा कितना होता है, एक सौ पच्चीस। तो इसका करेक्ट आंसर हो गया option number C. Next question देखते हैं सेवेंथ। अब बोला है कि हमें इसकी वैल्यू निकालनी है। ठीक है, तो अब यहाँ पर है zero point six three bar plus zero point three seven bar. ठीक है, अब ये जो बार है इसको हटाने के लिए आपको करना क्या है, तो जितने डिजिट के ऊपर बार है उतने ही नाइन हम नीचे लगा देंगे, दो डिजिट के बाद दो बार नाइन हम नीचे लिख देंगे, नाइन्टी नाइन। ठीक है, प्लस थर्टी सेवन है, दोनों के ऊपर बार है तो यहाँ नाइन्टी नाइन हो गया। ठीक है, एलसीएम लूँगा तो नाइन्टी नाइन और ये हो गया हंड्रेड। ठीक है, तो अगर इसको मैं डेसिमल में कन्वर्ट करूँगा डिवाइड करके तो हमारा क्या आएगा, वन पॉइंट ज़ीरो वन बार। ठीक है, ये आएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है the mean proportional between 0.32 and 0.02 is. अब मीन प्रोपोर्शन कैसे निकालते हैं, अब मीन प्रोपोर्शन होता है हमारा, जैसे कि यहाँ पर ए दे दिया हमें 0.32, बी दे दिया हमें 0.02। ठीक है, तो सी हमारा मीन प्रोपोर्शन होगा। ठीक है, ये होता है हमारा under root of A B के इक्वल। ठीक है, तो अंडर रूट ए हमारा 0.32 है और बी हमारा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू है। मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा ये, ये आ जाएगा हमारा zero point zero zero six four, ठीक है। चार डिजिट के बाद डेसिमल आ जाएगा। और सिक्सटी फोर किसका होता है, आठ का होता है, तो यहाँ आएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, इसमें बोला था third proportional to zero point eight and zero point two is. अब थर्ड प्रोपोर्शन कैसे निकालते हैं, जैसे ए दे दिया हमें ज़ीरो पॉइंट एट, बी दे दिया ज़ीरो पॉइंट टू, ठीक है, और सी हमारा हो गया थर्ड प्रोपोर्शन। तो ये निकलता है ए अपॉन बी इक्वल है बी अपॉन में सी के, ठीक है। तो यहाँ वैल्यू रख देते हैं, तो हमारे पास ए कितना दे रखा है ज़ीरो पॉइंट एट, ये zero point two, zero point two upon में सी, क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो zero point eight into C equal हो जाएगा zero point two into zero point two, ठीक है। तो सी कितना हो जाएगा zero point two into zero point two upon में ज़ीरो पॉइंट एट, एक डेसिमल से एक डेसिमल कैंसिल हो गया, दो से काटा तो ये चार, ठीक है। अब हमारे पास क्या है, सी आ रहा है ज़ीरो पॉइंट टू अपॉन में फोर, इसको कैंसिल करूँगा तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दसवां है the ratio between the two number is three is to four and their LCM is one eighty, the first number is. अब यहाँ बोला है कि दो नंबर का जो रेशो है वो दे रखा है तीन और चार का, जैसे ए और बी दो नंबर हैं, ठीक है, इनका रेशो दे रखा है थ्री इज टू फोर और इनका एलसीएम दे रखा है ए और बी का, वो दे रखा है कितना एक सौ अस्सी, ठीक है। तो हमने माना कि ए नंबर जो है हमारा थ्री एक्स हो गया और दूसरा नंबर जो है फोर एक्स हो गया। अब थ्री एक्स और फोर एक्स का अगर मैं एलसीएम लूँ, ठीक है, एलसीएम लूँ थ्री एक्स का और फोर एक्स का, तो मेरे पास ट्वेल्व एक्स आएगा और ये किसके इक्वल हो जाएगा एक सौ अस्सी के। तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारी एक सौ अस्सी बटे बारह, तो एक आटा छः दूनी बारह, छः तीन अठारह, ये आ गया हमारा पंद्रह, ठीक है। तो x हमारा कितना आ गया पंद्रह आ गया। और पहला नंबर क्या था हमारा थ्री एक्स था, तो थ्री इंटू फिफ्टीन हमारा हो गया कितना पंद्रह तिया पैंतालीस, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये था हमारा आज का वीडियो, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.